कन्यादान। कवि ऋतुराज ने इस पाठ के माध्यम से एक परंपरा को हमारे सामने प्रस्तुत किया है। सदियों से हमारे भारतीय समाज में कन्यादान की परंपरा माता पिता निभाते आए हैं। प्राचीन रूढ़िवादी भारतीय समाज में औरतों के लिए एक, एक अलग ही सामाजिक मर्यादा थी कि लड़की विवाह के पश्चात जाती है तो उसे उससे पूरी तरह से गंभीरता, आदर्श और मर्यादा की उम्मीद की जाती है। और इसी सामाजिक परंपरा के नाम पर लड़कियों का, बच्चियों का, उस समय तो बहुत छोटी उम्र में लड़कियों का ब्याह विवाह हो जाता था और वे बेचारी ज़िम्मेदारी क्या है, विवाह क्या है, उसके मायने भी नहीं जानती थी और उन्हें परंपरा के नाम पर छोटी सी उम्र में ही बारह चौदह साल की लड़कियों को एक जिम्मेदार युवती में बदल दिया जाता था और वो उसे समझ में ही नहीं आता था कि उसके खेलने कूदने और पढ़ाई लिखाई के दिन में ये उस पर कौन सी ज़िम्मेदारी आ गई। तो यहाँ पर आज की आधुनिक माँ, उसने जो अपने पूर्व की पीढ़ियों की, अपनी माँ, अपनी नानी, अपनी दादी से उसने जो देखा है कि उनको शोषित होते देखा इस समाज में, अपने सपनों को मारते देखा है, तो उसने अपनी बेटी को सीख दिया है, परंपरा से हटके सीख दिया है कि मैं कन्यादान तो कर रही हूँ, लेकिन तुझे कन्यादान करके तू मेरी एक सबसे अनमोल संपत्ति है, तुझे कन्यादान दे रही हूँ, दान कर रही हूँ। मतलब दान करने का वाले का स्थान कितना ऊँचा होता है वो माँ जानती है जब वो अपनी कन्या का दान करती है किसी दूसरे घर में, अपरिचित परिवेश में जब वो अपनी बेटी को भेजती है, तो उसे समझा रही है कि अपने स्वाभिमान से समझौता मत करना, लड़की रहना पर लड़की जैसी दिखाई मत देना। कहने का तात्पर्य, स्वभाव से, गुण से, नाजुकता से लड़की रहना, लेकिन जब कोई तेरे विरुद्ध अत्याचार करे, जब तेरे सम्मान पर बात आए, तेरे स्वाभिमान पर आँच आए, वहाँ पर दुर्गा का रूप लेकर के खड़ी होना, केवल एक नाजुक सी सहनशील भीरू लड़की मत बनना। ये माँ इस पाठ में लड़की को सिखा रही है कि कन्यादान में मैं तुझे ये सीख दहेज के रूप में दे रही हूँ। ये माँ बेटी को इस पाठ में सिखा रही है।